हेलो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि हम किसी भी rubik's cube को कैसे solve कर सकते हैं। तो इसके लिए कुछ एल्गोरिथम है, आपको इनको फॉलो करना है, तभी हम इन सब सारी लेयर को, जैसे फर्स्ट लेयर हो गई और सेकंड लेयर और थर्ड लेयर को हम एक एक करके solve करना सिखाएंगे। तो अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अब हमें सबसे पहले ये आपको पता होना चाहिए कि एच एस किसे बोलते हैं। देखिए, जो ये cube में दोस्तों देखिए, सबसे पहले तो एच एस की बात कर रहे हैं, तो जो ये बीच के जो ये पार्ट होते हैं जिसमें दो कलर होते हैं, जैसे इसमें सफ़ेद या लाल है, इनको हम एच एस बोलते हैं। इसमें ये एच एस है, ये दो कलर से जो मिलके बनता है इन्हें एच एस बोलते हैं। अब इसके बाद में अब सेंटर किसे बोलते हैं? सेंटर मतलब ये जो इनके बीच में रहता है, ये सेंटर कलर हो गया, इसमें ये सेंटर कलर हो गया, इसमें ये सेंटर कलर हो गया। अब इसके बाद में कॉर्नर पीस किसे बोलते हैं? जो हमारे बिल्कुल किनारे होते हैं, जैसे कि ये तीन कलरों से मिलकर बना होते हैं, ये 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 हमारा एक कॉर्नर पीस होता है। जो हमारे कॉर्नर पीस होते हैं पूरे cube में आठ होते हैं, और हमारे ये जो सेंटर पीस होते हैं ये पूरे cube में छः होते हैं। तो अब हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो अब इसके लिए सबसे पहले तो हमें फर्स्ट लेयर पे स्टार्ट करना है। तो फर्स्ट लेयर पे हमको पहले कोई भी ऐसा सेंटर कलर लेना है जिस पे आपको cube solve करने में आसानी हो। जैसे कि मैं यहाँ पे ले लेता हूँ सेंटर कलर सफ़ेद, जिसमें सेंटर में सफ़ेद हो। तो अब इसके बाद हमको देखना है कि जो सफ़ेद कलर के पीछे कौन सा कलर है। जैसे इसमें येलो कलर है पीछे इसके, तो हमें ये येलो कलर के एचएस को इसके चारों तरफ येलो कलर के एचएस को लाना है। तो जैसे कि दो तो यहाँ पे है ही हैं, अब एचएस लाने हैं तो हमें देखना है कि एचएस के लिए ये येलो कलर कहाँ कहाँ है। ये देखिए एक एचएस यहाँ पे आ गया। अब इसको देखना है कि एक येलो हमारा बीच में कहाँ पे, एक यहाँ पे येलो है, ये येलो है, ये मैं यहाँ पे ले आया। देखिए दोस्तों, अब ये सफ़ेद के अगल बगल चारों तरफ ये पीले कलर के एचएस आ गए हैं। अब इसके बाद में हमें इसके बगल के जो सेंटर कलर से है एचएस से, एचएस से नीचे तरफ देखना है कि जो ये वाला कलर है इसी से सेंटर से मिलाना है हमें।
दोस्तों देखिए नारंगी नारंगी से मिल गया। अब हमें इसे दो बार घुमा देना है। अब हमें देखना है इसके बगल में, जैसे यहाँ पे लाल कलर है तो इसको लाल से लाल को मिलाना है, फिर हमें दो बार घुमा देना है। अब इसके बाद में हमें देखना है ये नीला नीला है, दो बार घुमा दिया। अब बाद में ये हरा है, हरे को हरे से मिलाया और दो बार घुमा दिया। तो दोस्तों देखिए नीचे पीले कलर का भी क्रॉस बन चुका है। अब हमें जो ये कॉर्नर है, कॉर्नर को हमें बिल्कुल अच्छे से लगा देना है। तो जो कॉर्नर को सही करने के लिए सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि जैसे कि हम इस कॉर्नर की बात करेंगे तो उसमें कौन सा कलर होना चाहिए। एक तो जो इसके जब ये कॉर्नर की बात हो तो इसमें जिस कॉर्नर में ये कलर हो और ये जैसे कि नारंगी, हरा और पीला कलर इसमें हो, वो कॉर्नर हमें ढूंढना है। तो देखिए यहाँ पे नीला, पीला और नारंगी है, हमें ढूंढना है नारंगी, हरा और पीला जिसमें हो। तो दोस्तों ये रहा, ये हमारा यहाँ पे नारंगी, हरा और पीला है। तो हमको पहले इस कॉर्नर को हमें इस तरफ लाना है। तो हमें कुछ नहीं करना है, एक एल्गोरिथम लगानी है, are you are you. Are हमारी ये वाली लेयर होती है और यू जो है, यू हमारी ये वाली लेयर होती है, और जो हमारी आर है यही वाली लेयर, और फिर हमारी यू है। तो अब हमको क्या करना है कि ये जो हमारा कौन सा कलर था, ये नारंगी, हरा और पीला, तो इसी कलर के हमें कॉर्नर को देखना है। जैसे हमने ये देख लिया यहाँ पे है, तो हमें ये एल्गोरिथम लगानी है, आर यू आर यू, मतलब ये जो आर है, आर को हमें ऊपर करना है और ये यू है, यू को हमें आगे की तरफ करना है, और ये जो आर है, आर को नीचे की तरफ करना है और यू को फिर वापस पीछे करना है। अब इसी को हमें एक बार लगा देना है algorithm, R U R U. तो देखिए दोस्तों अब ये जो कॉर्नर था ये ऊपर आ गया है। अब हमें इस कॉर्नर को उसी तरफ ले जाना है जिसको हमें नीचे लगाना है। तो दोस्तों देखिए इनके बीच में ये कॉर्नर आ चुका है। अब इसी एल्गोरिथम को हमें लगाना है जब तक ये कॉर्नर हमारा सेट ना हो जाए।
देखिए दोस्तों, हमारा ये एक कॉर्नर सेट हो चुका है। अब हमको ऐसे ही दूसरे तरफ देखना है कि जिसमें ऐसा कॉर्नर देखना है इसमें हरा कलर हो, लाल कलर हो, पीला कलर। तो देखिए दोस्तों, ये रहा वो कॉर्नर जो कि नीचे लगा है। हमें इसको ऊपर लाना है तो फिर से इसी एल्गोरिथम को एक बार लगा देंगे। आर को ऊपर, यू को आगे की ओर, आर को नीचे की ओर, यू को पीछे की ओर। तो देखिए दोस्तों, जो हमारे ये कॉर्नर पीस है ये हमारा ऊपर की ओर आ चुका है। अब हम इसको वापस से उसी तरफ ले जाएंगे जहाँ पे ये कॉर्नर पीस चाहिए। तो जैसे यहाँ पे हरा है, लाल है और अब हमको जो इस वाले कॉर्नर को है इसको हमको यहाँ पे अब लाना है। तो हमको यही एल्गोरिथम तब तक लगानी है जब तक ये वाला कॉर्नर solve ना हो जाए। आर को ऊपर की ओर, यू को आगे की ओर, आर को नीचे की ओर, यू को पीछे की ओर। तो देखिए दोस्तों, इसमें तो एक बार में ही सेट हो गया, लेकिन जब तक यह वाला सेट ना हो जाए कॉर्नर तब तक हमको इस एल्गोरिथम को लगाते रहना है। अब हमारा इस तरफ का कॉर्नर चाहिए जिसमें लाल है, नीला है और पीला कलर है। तो देखना हमें लाल, नीला और पीला कलर किस तरफ है। ये देखो दोस्तों, इस तरफ ही हमारा लाल, नीला और पीला कलर। तो हमको पहले इसको ऊपर लाना है, तो यही एल्गोरिथम एक बार लगाएंगे। आर को ऊपर, यू को आगे की ओर, आर को नीचे की ओर, यू को पीछे की ओर। तो देखिए दोस्तों, अब ये हमारा फिर से ऊपर की ओर आ गया है। अब हम इसको इसके ठीक जगह पे ले आएंगे जहाँ पे लाल है, नीला है और पीला। ये रहा लाल, ये नीला और ये पीला कलर। अब, अब हमको यही एल्गोरिथम तब तक लगानी जब तक ये वाला कॉर्नर हमारा solve ना हो जाए। आर को ऊपर की ओर, यू को आगे की ओर, आर को नीचे की ओर, यू को पीछे की ओर। देखिए दोस्तों, ये वाला कॉर्नर हमारा solve हो चुका है। देखिए दोस्तों, हमारी ये पूरी लेयर, फर्स्ट लेयर solve हो चुकी है। अब हम बात करेंगे सेकंड लेयर की। तो अब हमको देखना है जो हमारा ऊपर तरफ जो हमारा कलर था वो हमारे किसी भी एच एस में ना होना चाहिए। जैसे कि इसमें है, इसमें सफ़ेद और लाल, लेकिन हमें लाल सफ़ेद कलर कहीं ना होना चाहिए एच एस में। इसमें देखना है कहाँ पे है, सफ़ेद नहीं है, इसमें है, इसमें नहीं है, सॉरी है, और इसमें नहीं है। तो हमको इसी वाले को लेना है। अब हमको देखना है कि ये जो जैसे यहाँ पे लाल कलर है तो लाल को लाल से सेंटर से मिला देना है। जैसे इसमें मिला है तब हमको देखना है कि लाल के ऊपर जो कलर है वो हमारे किस तरफ है। जैसे इसमें नीला कलर है तो इस तरफ हरा है, इस तरफ हमारा नीला कलर है। तो जैसे कि यहाँ पे नीला कलर है तो हमको ये वाली लेयर को आगे की ओर कर देंगे, जिसमें नीला है उसको ऊपर की ओर कर देंगे और फिर सियाही लेयर को पीछे की ओर कर देंगे और नीले वाली लेयर को नीचे की ओर कर देंगे। तो जैसे हमने इसको कर दिया, अब सबसे पहले हमको ये पीला कलर मिला लेना है। देखिए दोस्तों, सेकंड लेयर का एक एच एस हमारा solve हो चुका। अब हमको फिर से देखना है कि किसमें सफ़ेद कलर नहीं है। जैसे इसमें हरे में नहीं है तो हमको हरे को पहले हरे के सेंटर से मिला देना है। मिला दिया। अब देखना है इसके ऊपर जैसे कि लाल कलर है तो लाल को बगल में जैसे इस तरफ लाल है तो हमको इसको आगे की ओर, लाल वाले को ऊपर की ओर, इस लेयर को फिर से पीछे की ओर, लाल वाले को नीचे की ओर कर देना है। हमने इसको कर दिया। अब हमको जो हमारी फर्स्ट लेयर है इसके पीले कॉर्नर को वापस ले आना है। देखिए दोस्तों, अब हमारे दो एच एस पीस solve हो चुके हैं सेकंड लेयर के। अब हमें देखना है फिर से किसमें सफ़ेद कलर नहीं है। जैसे इसमें नहीं है तो हमको नीले कलर को नीले के सेंटर से मिल गया है। इसके ऊपर हमारा नारंगी कलर है, नारंगी हमारा इस तरफ है, तो हमें इस लेयर को आगे की ओर, इसको ऊपर की ओर, इसको पीछे की ओर, इसको वापस से नीचे की ओर कर देना है। अब हमको जो लास्ट फर्स्ट लेयर का जो पीला कलर है इसको हमें फिर से पहले की तरफ करना है। देखिए दोस्तों, ये फर्स्ट लेयर को वापस से सही कर दिया और हमारे अब तीन एच एस पी solve हो गया। अब हमारा एक बचा है। अब हमको देखना है किसमें हमारा सफ़ेद नहीं है। इसमें है, इसमें है, इसमें है, इसमें नहीं है। तो अब हरे को हरे कलर से मिला देना है। मिला दिया। अब इसके ऊपर नारंगी कलर है, नारंगी इस तरफ है, इसको वापस हम पीछे तरफ, मतलब बिल्कुल उल्टी तरफ घुमाना है, पीछे तरफ कर दिया। और नारंगी को ऊपर की ओर, इसको हमें फिर से आगे तरफ करना है और इसको हमें नीचे की ओर कर देना है। अब हमें इस पीले को पीले से पहले हमको मिला देना है। जैसे ये मैच हो चुका है तो दोस्तों देखिए हमारी ये सेकंड लेयर भी कंप्लीट हो चुकी है। तो दोस्तों अब इस cube की दोनों लेयर solve हो चुकी हैं। अब हमारी बात आती है थर्ड लेयर की। तो थर्ड लेयर के लिए जो हमारा जो ऊपर का जो हमारा सेंटर कलर है उसी का हमें क्रॉस बनाना है। मतलब कि इस पूरी लाइन में सफ़ेद कलर और ऊपर से नीचे तक पूरा सफ़ेद कलर होना चाहिए। तो इस क्रॉस बनाने के लिए हमें पहले ये कुछ पॉइंट देखने, जैसे कि अभी हमारा ये सिर्फ सेंटर कलर ऊपर की ओर है, तब हमको ये एल्गोरिथम लगाएंगे, तब हमारा ये सेकंड नंबर पे आएगा ये सेंटर पीस का जो कलर है। तो हमको सबसे पहले ये एल्गोरिथम लगानी है। एल्गोरिथम हमारी क्या है, ये एफ, एफ मतलब ये वाली जो लेयर है, और ये जो आर मतलब ये वाली लेयर, और यू हमारी ये वाली लेयर, और आर हमारी फिर से यही वाली लेयर, यू हमारी ये वाली लेयर, और एफ हमारी ये वाली लेयर। तो जैसे कि सबसे पहले इस एल्गोरिथम में एफ मतलब ये वाली फ्रंट लेयर, इसको हमें नीचे की ओर करना है, और ये आर मतलब ये राइट लेयर, राइट लेयर को हमें ऊपर की ओर करना है, और यू मतलब अप लेयर, अप लेयर को हमें आगे की ओर करना है, और आर मतलब राइट लेयर, इसे हमें नीचे की ओर करना है, और यू, यू मतलब अप लेयर है जो हमें इसे पीछे की ओर करना है, और फ्रंट लेयर को हमें वापस से ऊपर की ओर कर देना है। तो दोस्तों देखिए अब हमारा ये सेकंड नंबर पे आ चुका है, ये सेकंड सफ़ेद कलर का जो है। अब हमें फिर से यही एल्गोरिथम लगाएंगे तब हमारा ये थर्ड नंबर पे आ जाएगा पूरा कलर। दोस्तों इसको हमें ऐसे ही रख, रखना है जैसे कि चित्र में बताया गया है। तो हमको फिर से ये एल्गोरिथम लगानी है। एफ को नीचे की ओर घुमाएंगे, आर को ऊपर की ओर करेंगे, यू को आगे की ओर करेंगे, आर को नीचे की ओर करेंगे, यू को आगे पीछे की ओर कर देंगे और एफ को ऊपर की तरफ कर देंगे। तो दोस्तों देखिए अब हमारे ये थर्ड पॉइंट में आ चुका है। अब हमारा क्रॉस बस बनने ही वाला है। अब हमको एक बार और ये एल्गोरिथम लगा देनी है और हमारा यहाँ पे सफ़ेद कलर का क्रॉस बन जाएगा। तो अब एफ, एफ मतलब ये फ्रंट लेयर, इसको हमें नीचे की ओर कर देंगे, आर को ऊपर की ओर कर देंगे, यू को आगे की ओर कर देंगे, आर को नीचे की ओर कर देंगे, यू को पीछे की ओर कर देंगे, एफ को वापस से ऊपर की ओर कर देंगे। तो देखिए दोस्तों अब हमारा सफ़ेद कलर का ये क्रॉस बन चुका है, जो हमारी थर्ड लेयर थी। अब हमें सेकंड पॉइंट में चलना है। जो ये हमारे पॉइंट हैं, ये मतलब इस तरफ के कलर। तब हमको सबसे पहले क्या देखना है, जब हमने ये क्रॉस बना दिया तो हमको अब देखना है कि इसमें कौन से पॉइंट हैं जो बिल्कुल मैच हैं।
जैसे कि अभी तो मेरे ये मैच हैं, लेकिन मैं अभी आपको एक और चीज़ करके दिखाऊंगा। तो अब सेकंड पॉइंट में हमको देखना है कि जो हमारे ये वाली लास्ट लेयर के जो एच पीस में है, कौन से एच पीस जो है सेंटर से मैच है। जैसे कि यहाँ पे नीला नीला मैच है और यहाँ पे पीछे हरा हरा मैच है। तो हमको इस पोजीशन में हमारा जैसे अब cube आ गया है कि यहाँ पे नीला नीला मैच है और यहाँ पे हरा हरा मैच है। तो हमको पहले इसको ऐसे रखना है कि आगे तरफ हमारा एक हो और हमारा एक पीछे तरफ जो मैच वो रखा हो। अब हमें ये एल्गोरिथम लगा देनी है, आर को ऊपर की ओर, फिर हमारी यू है, यू को हमारी आगे की ओर, फिर हमारी जो आर है, आर को नीचे की ओर, और जो हमारा यू है, यू को हमारा आगे की ओर, और फिर जो आर है, आर को हमारा ऊपर की ओर, फिर जो हमारा यू है, यू को हमें दो बार आगे की ओर, जो आर है, आर को हमें नीचे की ओर कर देना है। जैसे हमने कर दिया। तो दोस्तों देखिए अब हमारी इस पोजीशन में आ चुका है कि हमारा एक तो सामने का जो एच एस वो बराबर बिल्कुल मिल गया है और इसके बगल का मिल गया, मतलब सेकंड नंबर में हमारा आ गया है, सेकंड नंबर पे हमारा आ चुका है। तब अब हमको ऐसे बिल्कुल रख लेना है कि एक हमारा बगल में हो एच और एक हमारा पीछे की ओर हो। तो जैसे कि एक हमारा अब यहाँ पे बगल में है और एक हमारा जो मैच सेंटर से पीछे है। हमको अब फिर से यही एल्गोरिथम लगा देनी है। आर मतलब ये आई लेयर, आर को हमें ऊपर की ओर करनी है, यू को हमें आगे की ओर करना है, आर को हमें नीचे की ओर करना है, यू को हमें आगे की ओर करना है, आर को हमें ऊपर की ओर करना है, और जो यू है, यू हमारा दो बार आगे की ओर करना है और आर हमारा नीचे की ओर करना है। तो देखिए दोस्तों अब हमारे ये चारों एच एस सेंटर से मैच हो गए हैं। अब हमको थर्ड पॉइंट में आ जाना है। तो थर्ड पॉइंट में हमको ये देखना है कि कौन से जो कॉर्नर पीस हैं हमारे बिल्कुल ठीक जगह से लगे हुए हैं। ठीक जगह से क्या मतलब है कि जैसे इसमें यहाँ पे हरा, नीला और ऊपर सफ़ेद कलर है, वही कॉर्नर पीस में कलर चाहिए। यहाँ पे ये तीनों कलर हो, जैसे सफ़ेद, लाल और नीला यहाँ पे नहीं है। अब इसमें देखना है, जैसे यहाँ पे हमारा सफ़ेद, नीला और हरा, ये देखिए यहाँ पे हमारा कॉर्नर पीस में तीनों कलर हैं, सफ़ेद भी है, नारंगी भी है और नीला भी है।
तो अब हमें ये एल्गोरिथम लगा देनी है। एल्गोरिथम में क्या है, ये एल मतलब हमारी अब ये लेफ़्ट लेयर, लेफ़्ट लेयर को हम एल बोलते हैं और यू हम जानते हैं। ये पूरी एल्गोरिथम आपने पढ़ी हुई है, बस में एल मतलब ये लेफ़्ट लेयर जो है। तो अब हमको सबसे पहले उसी ठीक पीस को ले लेना है, कॉर्नर को, जो हमारा ठीक जगह लगा हुआ है। तब हमने इसको अब इसी तरह रख के हमें ये एल्गोरिथम लगा देनी है। एल मतलब लेफ़्ट लेयर, इसको हमें ऊपर की ओर करना है, और यू मतलब हमारी ये वाली लेयर, इसको हमें आगे की ओर कर देना है, और आर मतलब यह लेयर, इसको हमें ऊपर की ओर कर देना है, यू मतलब यह लेयर, इसको हमें पीछे की ओर कर देना है, एल मतलब ये वाली लेयर, इसको हमें नीचे की ओर कर देना है, और यू मतलब यह लेयर, इसको हमें आगे की ओर कर देना है, आर को हमें नीचे की ओर कर देना है। अब सबसे पहले तो हमें एच एस को मैच कर लेना है, मतलब इनको पहले हमें मिला लेना है। अब देखना है कि क्या ये सारे कॉर्नर ठीक तरीके से लग चुके हैं। तो इसमें यहाँ पे सफ़ेद, नीला और नारंगी है, तो यहाँ सफ़ेद, नीला और नारंगी है, तो ये हमारा ठीक जगह से लगा है। ये तो हमारा फिक्स है, ये हमारा ठीक तरीके से लगा है। यहाँ पे हरा, लाल और सफ़ेद, ये भी हमारा फिक्स है। अब हमारा ये लास्ट बिल्कुल पोजीशन पे हमारा ये अब cube आ चुका है। अब हमको cube को ऐसे रखना है कि जो हमारा ये कॉर्नर है ये हमारा नीचे की तरफ हो, जो भी हमारा solve नहीं है। अब हमको यही वाली जो हमारी एल्गोरिथम थी जो हमने पहले लगाई है, इसको हमें इसमें तब तक लगाना है जब तक ये हमारा cube solve ना हो जाए। आर को ऊपर, यू को आगे की ओर, आर को नीचे की ओर, यू को पीछे की ओर। इसे हमें तब तक लगाना है जब तक ये हमारा cube का ये कॉर्नर solve ना हो जाए। देखिए दोस्तों, यह हमारी solve हो गए है। अब हमको फिर से उस पीस को देखना है जो हमारा solve नहीं है। इसको हमको घुमा के इसी के नीचे ले आना है। हमको फिर से अब यही एल्गोरिथम लगानी जब तक हमारा पूरा cube solve ना हो जाए। आर को ऊपर की ओर, यू को आगे की ओर, आर को नीचे की ओर, यू को वापस से पीछे की ओर। ये हमारी यू वाली लेयर हमें ज़रूर करनी है। अगर जब तक हम ये यू को पूरा आखिरी तक नहीं घुमाएंगे तो हमारा cube पूरा बेकार भी हो सकता है। जो हमने इतनी भी मेहनत करी है हमारी बेकार भी जा सकती है। हमें ये वाली लेयर को ज़रूर घुमाना है। तो हम उसको लगाते रहेंगे, आर को ऊपर की ओर और यू को हमारी आगे की ओर, आर को हमारे नीचे की ओर, यू को हमारे पीछे की ओर। तो देखिए दोस्तों, अब ये हमारा पूरा cube solve हो चुका है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।